चटनी के बिना तो हमारा खाना अधूरा होता है और हम अक्सर धनिए पुदीने की चटनी तो खाते ही हैं। आज मैं आप लोगों से Amrood ki Chutney की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने सीजन वाले अमरूद ले लिए हैं। ये अभी जो बारिश के सीज़न है ना, वही अमरूद है। और इसे मैं हल्का सा गैस पे रोस्ट कर लूँगी, क्योंकि अभी सीजनली अमरूद मतलब ऐसे ही कच्चे खाने से ना कभी-कभी सर्दी हो जाती है। तो इसे हल्का सा रोस्ट कर लेने से क्या होता है, इसका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और हमें सर्दी जुकाम भी नहीं होगी। और इसी के साथ मैं दो लहसुन की कली को भी रोस्ट कर ले रही हूँ। तो यहाँ मैंने हल्का सा अमरूद को रोस्ट किया है, इसका कच्चापन बस ख़त्म किया है। तो यहाँ देख सकते हैं उलट पलट कर मैंने अमरूद को अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब इसे हम गैस पर से उतार लेंगे। और यहाँ देख सकते हैं मैंने अमरूद को एक प्लेट में हल्का सा ठंडा कर लिया है और अब इसे मैं कट करते जाऊंगी और मिक्सर जार में डाल दूंगी। तो हम यहाँ पे सारे अमरूद को काट कर एक मिक्सी के जार में डाल देंगे। और अमरूद ना काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होती है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है, तो इसकी चटनी हमें ज़रूर से खानी चाहिए। और यहाँ तीखा के लिए मैं एक हरी मिर्च और लहसुन की कली डाल रही हूँ और स्वाद के अनुसार यहाँ पे हम नमक ऐड कर देंगे और उसके बाद इसे हम ब्लेंड कर लेंगे। इसमें हमें पानी ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अमरूद में काफ़ी सारा पानी होता है, वो उसी पानी से ये पिस जाएगी। और ये चटनी खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये हमारे हेल्थ के लिए तो फ़ायदेमंद है ही, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी है। और हमारे घर में ना बच्चे या बुज़ुर्ग ऐसे कच्चे अमरूद नहीं खा पाते हैं, तो उन्हें इस तरह से हम Amrood ki Chutney खिला सकते हैं। तो इस तरह से आप भी अपने खाने में Amrood ki Chutney ज़रूर शामिल कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये चटनी आपने ट्राई की है या नहीं। मैं आपसे फिर मिलूँगी। बाय।